हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel PK smart GK पर। देखिए दोस्तों, आज हम याद करेंगे प्रमुख फसलें, जैसे कि रबी की फसलें, खरीफ की फसलें, जायद की फसलें और नकदी फसलें। इन सभी को हम बहुत ही मज़ेदार ट्रिक्स याद करेंगे, आपको रटने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और साथ ही वीडियो के अंत में एक छोटा सा प्रैक्टिस टेस्ट मिलेगा आपको, जिसमें प्रीवियस क्वेश्चंस इंक्लूड किए गए हैं, जिससे आपको ये अंदाज़ा लग जाएगा कि एग्जाम्स में इस टॉपिक से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप PK SMART GK को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको इसकी फ्री में पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम फसल लेते हैं हमारी जायद की फसल, जिसके बारे में कुछ जानकारी हम देख लेते हैं पहले। यह मार्च अप्रैल में बोई जाती है और जून जुलाई में काटी जाती है। ये भी आपको याद रखना है, पूछा जाता है कि जायद की फसल कब बोई जाती है या रबी की फसल कब बोई जाती है, खरीफ की फसल कब बोई जाती है, तो ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इस जानकारी को भी आप याद रखिएगा। तो जायद की फसलें मार्च अप्रैल में बोई जाती है और जून जुलाई में काट ली जाती है। जैसे कि खीरा हो गया, खरबूजा हो गया, ककड़ी हो गया, तरबूज हो गया, उड़द हो गया और मूंग हो गया। ये कुछ महत्वपूर्ण फसलें हैं जायद की, ठीक है, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसकी हमारी ट्रिक है खीरा खाकर ताऊ मरे, खीरा खाकर ताऊ मरे। खीरा से हो जाएगा खीरा, खाकर से खा से हो जाएगा खरबूजा, कै से हो जाएगा ककड़ी, यहाँ पर रह साइलेंट रहेगा, ताऊ से तय से हो जाएगा तरबूज, ऊ से हो जाएगा उड़द और मरे मरे में मैं से हो जाएगा मूंग और ये यहाँ पर साइलेंट रहेगा। तो फ्रेंड्स, खीरा, खरबूजा, ककड़ी, तरबूज, उड़द और मूंग, ये जो है ये प्रमुख जायद की फसलें हैं, ठीक है, तो इनको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट फसल देखिए। नेक्स्ट हमारी फसल है खरीफ की फसल। इसे जून जुलाई में बोया जाता है और नवंबर दिसंबर में काट लिया जाता है। जैसे कि अरहर हो गया, गन्ना हो गया, धान, बाजरा, ज्वार, मक्का और तिलहन। ये जो है ये कुछ महत्वपूर्ण खरीफ की फसलें हैं जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसकी ट्रिक है हमारी, अरे गद्दा बाजरा मत खा, अरे गद्दा बाजरा मत खा। अरे से हो जाएगा अरहर, ग से हो जाएगा गन्ना, धा से हो जाएगा धान, बाजरा में बाजरा से हो जाएगा बाजरा और जरा से हो जाएगा ज्वार, मत जो है इसमें मैं से हो जाएगा मक्का और तय से हो जाएगा तिलहन और जो खा है ये रहेगा साइलेंट, ठीक है। तो अरे गद्दा बाजरा मत खा, इससे हो जाएगा अरहर, गन्ना, धान, बाजरा, ज्वार, मक्का और तिलहन। ये कुछ खरीफ की महत्वपूर्ण फसलें हैं। चलिए नेक्स्ट फसल देखते हैं।
नेक्स्ट हमारी फसलें हैं नकदी फसलें। नकदी फसलें वे होती है दोस्तों जो व्यापारिक उद्देश्य के लिए बोई जाती है, जिसे किसान अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए बोता है, ठीक है। तो वो कौन सी है? वो है नकदी फसलें, जैसे कि कपास, गन्ना, जूट और तंबाकू। ये जो चार है ये प्रमुख नकदी फसलें हैं, ठीक है। इसकी ट्रिक है कंगना के जूते। कंगना में कैसे हो जाएगा कपास, गन्ना से हो जाएगा गन्ना, और के यहाँ पर साइलेंट रहेगा, और जूते में जू से हो जाएगा जूट और तय से हो जाएगा तंबाकू। तो कपास, गन्ना, जूट और तंबाकू ये नकदी फसलों के उदाहरण है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारी फसल है रबी की फसलें, जिसे अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है और मार्च अप्रैल में काट लिया जाता है। तो ये महीने भी आपको याद रखने हैं। अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है रबी की फसल को और मार्च अप्रैल में काट लिया जाता है। जबकि जो खरीफ की फसल होती है उसको जून जुलाई में बोया जाता है और अक्टूबर नवंबर में काट लिया जाता है। तो रबी की फसलें में जैसे हो गया आलू, मटर, जौ, सरसों, चना, गेहूं और राई, ये कुछ महत्वपूर्ण रबी की फसलें हैं। इसकी ट्रिक है आम जो सच में गिरा, आम जो सच में गिरा। आ से हो जाएगा आलू, मैं से हो जाएगा मटर, जो से हो जाएगा जो, सच में स से हो जाएगा सरसों, च से हो जाएगा चना, और मैं यहाँ पर साइलेंट रहेगा। गिरा में ग से हो जाएगा गेहूं और रा से हो जाएगा राई। तो आलू, मटर, जौ, सरसों, चना, गेहूं और राई, ये कुछ रबी की महत्वपूर्ण फसलें हैं। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी फसलें जो कंप्लीट हो गई है। उम्मीद करता हूँ आपको ज़रूर याद हो गई होंगी। तो चलिए अब हम प्रीवियस क्वेश्चन देखते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, रबी की फसल किन महीनों में बोई जाती है? तो फ्रेंड्स रबी की फसल जो है ये अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और मार्च अप्रैल में काट ली जाती है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारी निम्न में से जायद की फसल है। तो सरसों जो है ये रबी की फसल है, मक्का जो है खरीफ की फसल है, कपास जो है ये नकदी फसल है। तो बची कौन सी? मूंग। तो मूंग है ये जायद की फसल है, जो हमने याद किया था कि खीरा खाकर ताऊ मरे, मरे में मैं से हो जाएगा मूंग। तो सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है खरीफ की फसल किन महीनों में बोई जाती है? तो फ्रेंड्स खरीफ की फसल जून जुलाई में बोई जाती है और अक्टूबर नवंबर में काट ली जाती है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आलू किस फसल का उदाहरण है? तो फ्रेंड्स आलू जो है ये रबी की फसल का उदाहरण है। आम जो सच में गिरे, आम जो सच में गिरा, इसे हमने याद किया था। तो आम में आ से हो जाएगा आलू और मैं से हो जाएगा मटर। तो आलू जो है ये रबी की फसल है, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से किस समूह की फसलें नकदी है? तो फ्रेंड्स नकदी फसलें हमने याद किया था कंगना के जूते, कंगना में से कपास और गन्ना से गन्ना, जूते में जूट हो गया और तय से तंबाकू हो गया। तो जूट तो यहाँ पर है नहीं, कपास, गन्ना और तंबाकू, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रबी की फसल नहीं है? नहीं है पूछा है, ठीक है। तो गेहूं तो रबी की फसल है, सरसों भी है, आलू भी है, मक्का नहीं है। मक्का क्या है? यह खरीफ की फसल है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्न फसलों में से कौन एक भारत में प्रमुख खाद्यान्न है? तो आपको बताना है इनमें से प्रमुख खाद्यान्न भारत का कौन सा है? तो फ्रेंड्स भारत का प्रमुख खाद्यान्न है चावल, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फर्स्ट नंबर पर चावल है और सेकंड पर गेहूं है, ठीक है। तो इनको आप याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होना। जैसे हम गेहूं खाते हैं सबसे ज़्यादा, लेकिन चावल जो है ये, ये भारत का प्रमुख खाद्यान्न है, जबकि गेहूं है ये सेकंड नंबर पर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नकदी फसल से संबंधित नहीं है। तो कपास नकदी फसल है, जूट भी है, गन्ना भी है, तो मक्का जो है यह खरीफ की फसल है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी खरीफ की फसल नहीं है? खरीफ की फसल बताना है। तो मक्का खरीफ की फसल है, धान भी है, मूंगफली भी है, मटर जो है यह रबी की फसल है, ठीक है। हमने याद किया था आम जो सच में गिरा, तो नहीं पूछा यहाँ पर खरीफ की फसल नहीं है, तो मटर ये है रबी की फसल, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमारा नेक्स्ट और आखिरी क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? नकदी फसल तंबाकू, ये राइट है। रबी की फसल मटर, ये भी राइट है। जायद की फसल ज्वार, नहीं ये गलत है। खरीफ की फसल मक्का, ये भी राइट है। ज्वार और मक्का ये जो है ये खरीफ की फसलें हैं, ठीक है। अरे गद्दा बाजरा मत खा, ऐसे हमने याद किया था, बाजरा से बाजरा हो गया और जरा से ज्वार हो गया था, ठीक है। तो वो खरीफ की फसलें थी, तो सी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। नहीं है, सुमिलित नहीं है पूछा, ठीक है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए, और एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर लाया जाए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.